नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करेंगे रीट भर्ती परीक्षा 2021 CBI जांच को लेकर बड़ी खबर। रीट SI लाइब्रेरियन भर्ती पेपर आउट को लेकर विकास जाखड़ ने किया बड़ा खुलासा। दोस्तों, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से कई दिनों से बेरोजगार मांग कर रहे हैं कि रीट के पदों में बढ़ोतरी की जाए। वहीं सचिन पायलट ने भी मुख्यमंत्री को पत्र लिखा था कि रीट के पद पचास हजार किए जाएं, लेकिन मुख्यमंत्री चाहते हैं कि पदों में बढ़ोतरी नहीं की जाए और सचिन पायलट चाहते हैं कि पदों में बढ़ोतरी हो। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। दोस्तों आप देख रहे हैं कि जो विकास जाखड़ हैं उन्होंने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से मांग पत्र लिखा है कि राजस्थान में विगत आयोजित हुई SI, रीट, जेएन और लाइब्रेरियन भर्ती में हुए पेपर लीक और धांधलियों की तुरंत प्रभाव से CBI जांच की जाए या फिर परीक्षा को रद्द किया जाए। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड चेयरमैन डीपी जारोली की भर्ती पेपर आउट लिप्ता होने के कारण उसके पद से इस्तीफा मांगा जाए और भर्तियों में आमूलचूल सुधार हेतु भर्ती प्रक्रिया को समयबद्ध अबाध रूप से पूर्ण कराने से लेकर निष्पक्ष और पारदर्शी परीक्षा आयोजन कराने के लिए कमेटी का गठन किया जाए। विधानसभा के आगामी सत्र में पेपर आउट और नकल माफियों के खिलाफ कानून लाया जाए, जिसमें नकल माफियों के खिलाफ कानून में आरोपी को कम से कम 10 वर्ष की कैद रूपी सजा का प्रावधान किया जाए। जिन संस्थानों की नकल या पेपर लीक में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से लिप्तता पाई जाती है तो आगामी समय में स्थायी रूप से उनकी मान्यता रद्द की जाए। संबंधित नकल माफिया और नकल गिरोह या परीक्षा एजेंसियां, सरकारी कर्मचारी या गैर सरकारी की संपूर्ण चल और अंचल संपत्ति जब्त की जाए। विकास जाखड़ शौर्य चक्र। दोस्तों आप देख रहे हैं छः एक दो हज़ार बाईस का कल का ये मांग पत्र है और ये विकास जाखड़ के मोबाइल नंबर हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छा परिवर्तन होने वाला है। रीट की तो CBI जांच होनी चाहिए क्योंकि बहुत बड़े स्तर पर पेपर आउट हुआ था, इसमें बोर्ड अध्यक्ष डीपी जारोली का भी हाथ बताया जा रहा है। दोस्तों आपको क्या लगता है मेरे को कमेंट में जाकर कमेंट जरूर करके बताइएगा। मेरे द्वारा बताई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।